हेलो दोस्तों, Cyber Ruler में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सुपर एडमिनिस्ट्रेटर के बारे में कि सुपर एडमिनिस्ट्रेटर क्या होता है और कैसे काम करता है और हम इसे कैसे एनेबल करते हैं या डिसेबल करते हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि सुपर एडमिनिस्ट्रेटर होता क्या है। सुपर एडमिनिस्ट्रेटर एक यूज़र होता है जिसके पास हमारे कंप्यूटर की सारी परमिशंस होती हैं। जैसे नॉर्मल जो यूज़र होता है वो एक एडमिनिस्ट्रेटर होता है, एडमिनिस्ट्रेटर सारे वर्क कर सकता है, बट सुपर एडमिनिस्ट्रेटर के पास कुछ एडिशनल पावर होती है। जैसे आप अगर सी ड्राइव में जाएँ, कुछ फोल्डर होते हैं उसमें रिस्ट्रिक्शंस लगी होती हैं कि इसे एडमिनिस्ट्रेटर से ओपन करें। तो एडमिनिस्ट्रेशन से ओपन करने के बाद क्या होता है, जब आप राइट क्लिक करते हैं, राइट क्लिक करने के बाद ओपन एज एडमिनिस्ट्रेटर करते हैं तो फाइलें ओपन हो जाती है। तो वहाँ पे कौन वर्क करता है? वहाँ पे जो वर्क करता है वो सुपर एडमिनिस्ट्रेटर वर्क करता है। आपको उस चीज़ की प्रिविलाइज नहीं होती कि आप उस चीज़ को एक्सेस कर सकें। तो आज हम यही देखेंगे कि हम सुपर एडमिनिस्ट्रेटर को कैसे एनेबल करते हैं या कैसे डिसेबल करते हैं। सबसे पहले हम अपना एक यूज़र देख लेते हैं, हमारे पास यूज़र कौन से हैं। तो हम नॉर्मली क्या करते हैं, सबसे पहले मैग्नीफाई ओपन कर लेते हैं। मैग्नीफाई ओपन करने के बाद हम रन पे जाना है, रन पे लिखना है कंट्रोल। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए शॉर्टकट का होता है कंट्रोल आप लिखेंगे, यहाँ पे कंट्रोल पैनल आपका ओपन हो जाएगा। आपने एंटर किया, आपका एक कंट्रोल पैनल ओपन हो चुका है। और आपको यहाँ पे जाना है चेंज अकाउंट टाइप पे। आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप देखें ये मेरा अकाउंट है और इसको प्रिविलेज कौन सी मिली हुई है, एडमिनिस्ट्रेटर की। और अगर आप यहाँ पे नया यूज़र क्रिएट करना चाहते हैं तो आप अपना नया यूज़र अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, बट मुझे नया अकाउंट क्रिएट नहीं करना है, मुझे सुपर एडमिनिस्ट्रेटर को एनेबल करना है। तो सुपर एडमिनिस्ट्रेटर को कैसे एनेबल करना है वो भी हम देखते हैं। तो ये सारे काम कर सकता है, बट कुछ काम ऐसे होते हैं जो सुपर एडमिनिस्ट्रेटर ही कर सकते हैं। जैसे विंडोज़ की फाइल अगर मुझे डिलीट करनी है तो सुपर एडमिनिस्ट्रेटर कर सकता है बहुत ही ईजिली, उसे किसी की परमिशन की ज़रूरत नहीं पड़ती। और जैसे हम राइट क्लिक करके enable एज administrator करते हैं तो भी करने की हमें ज़रूरत नहीं होती, बट सुपर एडमिनिस्ट्रेटर हमेशा डिसेबल रहता है। और लाइनक्स की बात करें तो लाइनक्स में जो है रूट होता है सुपर एडमिनिस्ट्रेटर, उसी के पास सारी प्रिविलेजेस होती हैं। तो हम देखते हैं सबसे पहले इसे एनेबल कैसे करते हैं। हम सबसे पहले इसे क्लोज कर देते हैं और रन पे जाते हैं अपना। रन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है L U S R M G R dot M S C, lusr M G R dot M S C इसकी शॉर्टकट है ओपन करने की। आपने ओपन किया, लिखने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे लोकल यूज़र एंड ग्रुप्स आपका ओपन हो चुका है। ये रहा आपका लोकल यूज़र एंड ग्रुप्स। अब अगर आप यहाँ पे यूज़र पे जाएं तो यहाँ पे देखिए ब्लैक कलर का जैसे डाउनलोड का आइकन होता है वैसे यहाँ पे बना हुआ है। डिफ़ॉल्ट अकाउंट पे भी, गेस्ट पे भी और डब्ल्यू डी जी पे। ये अकाउंट जो है विंडोज़ के डिफ़ॉल्ट होते हैं, यूज़र्स बने हुए होते हैं। जैसे गेस्ट है, गेस्ट भी अभी डिसेबल है और साइबर किंग जो यूज़र है वो अभी क्या है, एनेबल है। तो एडमिनिस्ट्रेटर को अगर एनेबल करना होता है तो एडमिनिस्ट्रेटर को एनेबल करने के लिए उसकी प्रॉपर्टी पे जाते हैं। प्रॉपर्टी पे जाने के बाद यहाँ पे आप देखें एक पॉपअप ओपन होगा और यहाँ पे लिखा होगा अकाउंट is disabled. और अगर हम यहाँ से राइट क्लिक अपना हटा दें तो ये हमारा जो है अकाउंट जो है एनेबल हो जाता है। और यहाँ पे देखें user can not change password, अगर मैं यहाँ पे टिक कर देता हूँ तो इसका मतलब होता है कि यूज़र जो है अपना पासवर्ड चेंज नहीं कर पाएगा कभी भी। और अगर यहाँ पे पासवर्ड नेवर एक्सपायर, अभी क्या है पासवर्ड मेरा कभी भी एक्सपायर नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ मेरा कितने दिन में नेक्स्ट लॉगिन कब होगा वो यहाँ पे आप डिसाइड कर सकते हैं। तो मैं इसे यहीं पे रहने देता हूँ और इसे अकाउंट डिसेबल से हटा दिया और यहाँ पे मैंने अप्लाई किया और ओके किया। तो अब आप देखिए यहाँ से जो डाउनलोड का आइकन था वो हट चुका है। तो अब हम एक बार लॉग ऑन करते हैं, लॉग आउट करते हैं। देखिए यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर का अकाउंट जो है आ रहा है कि आप अगर एडमिनिस्ट्रेटर से एनेबल करना चाहें तो यहाँ पे कर सकते हैं, बट मुझे नहीं करना तो मैं यहाँ पे हम आ गए अपने यहाँ पे। अब आप देखें तो अगर आप इसे डिसेबल करना है तो यहाँ पे सिंपली राइट क्लिक करें। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़ पे जाएं और अकाउंट is disabled और डिसेबल पे अप्लाई करना है आपको और यहाँ पे ओके करना है। अब हम लॉगिन स्क्रीन पे जाते हैं। अब यहाँ पे देखें खाली हमारा वही यूज़र आ रहा है और दूसरा यूज़र नहीं आ रहा जो एडमिनिस्ट्रेटर का था। तो आपको पता चल गया होगा कि कैसे हम सुपर एडमिनिस्ट्रेटर को एनेबल करते हैं और कैसे हम उसको डिसेबल करते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही।